लखनो नाव गैंग रेप में पुलिस ने बीजेपी विधायक कुलदीब सेंगर के भाई अतुल सेंगर सही तो उसके चार साथ्यों को गरफतार किया है हलांकि गैंग रेप पीडिता और उसके परिजन विधायक की गरफतारी की मांग पर अड़े है वहीं मामला सोप्रेम कोर्ड भी पहुंच गया है बीजेपी विधायक कुलदीब सेंगर और उसके भाई पर गैंग रेप के आरोप लगने के बाद पेडित लड़की के पिता की हिरासत में मौत होने के बाद पुलिस ने कारेवाही करते हुए अतुल सेंगर के साथ अन्य तीन लोगों को भी इस मामले में गरफतार किया है पुलिस ने कहा है कि इस मामले में किसी को भी क्लिंच चिट नहीं दी जाएगी और आरोपी विधायक से भी पूछताच की जाएगी उत्तर परदेश के ADG Law & Order आनंद कुमार ने कहा कि इस मामले में जाँच के लिए S.I.T. का गठन किया गया है और पूरी जाँच होने के बाद मामले में निश्चित तोर पर कारेवाही की जाएगी उन्होंने कहा कि पोश्ट माटम रिपोर्ट के मताविक पीडिता के पिता की मौत, सैप्टी सीमिया और कॉलॉल पर फॉरेशन की वज़े से हुई उन्होंने कहा कि पुलिस ने इस मामले में किसी को भी किलिंचित नहीं दी है और आरोपी विधायक से भी पूछता चोगी पीडिता ने कहा कि कुल्दीप सैंगर को गिरफतार नहीं किया जा रहा मुझे नहीं पता कि उसके भाई को भी गिरफतार किया गया है या नहीं मैं उन्हें फांसी दिये जाने की मांग करती हूँ उन्होंने मेरी जिंद्गी को बरबाद किया है पीडित लड़की ने कहा कि मैं नियाय चाहती हूँ उन्होंने मेरे पिता को मारा है इस मामले में लड़की ने लखनौ सीएम हाउस के सामने नियाय के लिए सामुई की रूप से आत्म दाहा की कोशिश भी की थी उनका विधायक और उनके गुर्गो पर आरोब था कि तीन अप्रेल को उन्होंने पीडिता के पिता से मार पिट की और उन्हें जूटे मामले में फसा कर जेल भी दिया गया पूरे परिवार वालों को जाल से मरवा के पेख वादूँगा इसके वागीदार सती यह निदी यह वरिपाज सींगा है बहुत सारी रजिस्टरी की है बहुत सारा सब कुछ एक साल से कर रहे है पुलिस कोई रिपोर या पाइयार नहीं लिखते थी थी के से कोई आप नहीं कहते दी इंदी है तुमारी आप यार नहीं लिकी जाएगी सुस्ट महारा हमारे मारे पापा को कुली यजा ने मरवाया है मरुदी से अपने अधुल भाई जे मरवाड डाला पाइल बंदु को बहुत अधूयर यह वी मात्ते है में लें लोक पाय हुआ है कं डूं-बोडन से संधर मैं अधर्व के सल्निया थीए किया वजया है किस वज़य से मारा, क्या विवाद है झुभा निआ? घ्रेक मारे कि लाहिन के लाई भचीश यह सब्सक्रेंट ही इसक लेके मारा या और कोई भजा है? तो भज़यों मुसक्तमे की वज़ा है तो वापस लेने का जबामा कराist me मेरे पी पे तेस रवाए था भी मेरे पे ताथ केस वापस लिए तो अपने पर रहा है इस्टे लगए इस्टे किसी यूती का भी मामला है, क्या मामला रोग है गौरतलबे की यूपी में यूगी सरकार के विदायक कुलदीब सिंग सेंगर और उसके भाई अतुल सिंग पर मारवी गाउं की एक यूती ने गैंग रेप का मामला दर्ज कराया हुआ है यह मामला 4 जून 2017 का है लेकिन पीडिता को न्यायन नहीं मिल पार रहा है वही पीडिता के पीता को पुलीस ने 3 अप्रेल को आर्म्स एक्ट और मार्पिट के मामले में गिरिफतार किया और पुलीस कस्टेडी में 8 अप्रेल को उसकी मौत हो गई आरोप लग रहे हैं कि विधाय की दबंगई के चलते पीडिता के पीता पर केस वापिस लेने के लिए दबाव बनाय गया था जब वहें नहीं माना तो उसे आर्म्स एक्ट और मार्पिट के मामले में बंद करा दे गया और उसे निर्ममता से पीटा गया जिससे उसकी मौत हो गई इससे पुलीस की कारेशेली विधाय की दबंगई और योगी सरकार पर अपने विधाय को बचाने के आरोप लगे हैं विडिता के पिता की मौत के बाद पुलीस ने विधाय के भाई सहीच चार को गरफतार किया है यह घटना दुरभागे फून है कल ही इस मामले में एडिजी लखनों को पुरी जाच करके और जो भी दोसी हैं अगर फुलीस के लापरवाई कहीं पर है तो ऐसी दोसी करमियों के खिलाब भी कारवाई करने और जो भी दोसी होगा कोई भी हो पहले इस बारे में कह दिया गया कि किसी भी दोसी को बकसा नहीं जाएगा सरकार और कानून इस मामले में जो भी इस मामले में दोसी हो या किसी भी घटना में उसके साथ किसी प्रकार की कोई रियायत नहीं करेगा वहीं मामला सुप्रीम कोर्ट में भी पहुँच गया है योगी सरकार के लिए यह मामला गले की फास बन चुका है देखना होगा कि इस मामले में आखिर विधाय की गिरफतारी को कब तक बचाय जा सकता है